हेलो फ्रेंड्स मैं गगंदी बदावन फ्रॉंग डिक्कि इंस्टिटूट श्राबाद महरकंडा ये वीडियो में अपने अपकमिंग बैच जो की क्लास 12 का हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं उसके बारे में जो डिटेल्ड इंफर्मिशन है वो मैं बताने के लिए जो है य जो बैच चल रहा है जिसके अंदर हम लोग physics, chemistry, mathematics और biology जिसमें competition प्लस board दोनों की preparations जो है वो हम लोग करवा रहे हैं already तो इसके अंदर हम लोग जो भी competitive exams है नीट का हो गया जो की medical competitive exam है जिसने अभी भी इस करनी है आगे ठीक है और IIT, JWA जो की prestigious engineering institutes के अंदर admissions के लिए जो ह जो है वो necessary है और NDA का exam जो है जो है जो आपको पता है defense के लिए होता है उनकी preparations जो है वो करवा रहे हैं साथ ही हम लोग इस batch के अंदर CBSE point of view से जो भी basic details है NCRT की सब cover करके चलते हैं इसमें हमारे बहुत सारे CBSE point of view से subjective tests और competition point of view से objective tests जो है वो दोनों हो रहे हैं तो इस बार जो है वो हम लोग एक physics और mathematics का separate batch जो है वो start करने वाले हैं जो कि after school time होगा ठीक है इसमें हम लोगों के पास science stream के medical और non-medical के जो भी बच्चे हैं जो school जा रहे हैं और physics को करना चाह रहे हैं board point of view से जिसमें हम लोग सब tests और assessments जो है assignments जो हैं वो अच्छे level के questions वगरा साथ मे लेके चलना चाह रहे हैं तो वो बच्चे इसको join कर सकते हैं साथ ही हमारा जो maths का batch है उसमें commerce, art, medical, non-medical जिन भी बच्चों ने additional लिया हुआ है या जिनका major में है वो हमारा maths वाला batch जो है after school time join कर सकते हैं ठीक है तो ये batch इस बार हम लोग जो दोनों physics और maths के separate board batches हैं after school time ज चाहूँगा कि ज्यादा से ज्यादा response जो है इन batches के अंदर हम लोगों को मिले क्योंकि हमारी जो dedicated approach है चीजों को लेके वो सब लोगों को मालूमी है ठीक है तो इस चीज की बहुत ज्यादा demand मेरे को market में नजर आ रही थी बहुत टाइम से लोग हम लोगों को बोल रहे थे कि ये वाले separate batches जो है वो start करो तो इस साल हम लोग 2nd March onwards जो है वो शुरू करेंगे ठीक है धन्यवाद